Shikha's Kitchen चैनल में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, क्या आप लोग जानते हैं कि जो चना होता है, भुना हुआ चना या काला चना जिसे कहा जाता है दोस्तों, यह हमारे स्वास्थ्य के लिए कितना ज़्यादा फ़ायदेमंद है। आपके वज़न को तेज़ी से कम कर देगा, आपके बेली फैट को बहुत ही तेज़ी से घटाने में मदद करता है भुना हुआ सिका हुआ चना। वैसे चना आप कोई भी ले सकते हैं, सूखा हुआ चना ले लें, पानी में भिगा लें, अंकुरित चना खा सकते हैं, परंतु जब आप भुना हुआ चना खाते हैं, खासकर छिलके सहित चना खाते हैं दोस्तों, तब तो ये बहुत ज़्यादा ताकतवर होता है। भीगे हुए पानी में जो चने भीग के अंकुरित होते हैं, उससे कई गुना ज़्यादा ताकतवर होता है ये सिका हुआ छिलके वाला चना। तो आपको छिलके वाला चना ही खाना है दोस्तों, क्योंकि इसमें इतना ज़्यादा मात्रा में फाइबर होता है, लंबे समय तक आपका पेट भरा रहता है। हमारे शरीर के लिए, हमारे दिल के लिए, दिमाग के लिए और हमारी हड्डियों की मजबूती के लिए भी भुना हुआ सिका हुआ जो चना है वह बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। भरपूर मात्रा में इसमें कैल्शियम होता है, आयरन होता है, मैग्नीशियम होता है, ढेर सारे इसमें पोषक तत्व होते हैं जो कि हमारे शरीर को स्वस्थ रखते हैं और हमारे शरीर के लिए बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होते हैं। भुने हुए चने में बिल्कुल नई के बराबर कैलोरी होती है। लो कैलोरी का फूड है, हाई फाइबर का फूड है दोस्तों। आप अपने स्नैक्स में इसे ज़रूर शामिल करें। शाम को जब भी आपको ज़ोर से भूख लगती है, जब आप ओवर ईटिंग कर लेते हैं, उस समय एक कटोरी भुना हुआ चना ज़रूर खाएँ। चाहे तो आप ऐसे ही खा सकते हैं, ये तो वैसे भी नमक लगा रहता है, टेस्टी लगता है, आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं। एक कटोरी भुना हुआ चना खाने से वजन तेज़ी से कम होगा, मोटापा कम होगा। साथ ही साथ जिन्हें डायबिटीज़ की बीमारी है, शुगर की बीमारी है, उन्हें भी एक कटोरी चने का सेवन ज़रूर करना चाहिए। ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल करता है भुना हुआ सिका हुआ चना। जिनका बीपी है उन्हें भी खाना चाहिए, जिन्हें बीपी की शिकायत है दोस्तों उनके लिए भी चने का सेवन बहुत ही फायदेमंद है। शाकाहारी खाने में चना एक पौष्टिक आहार माना जाता है, प्रोटीन से भरपूर होता है, साथ ही साथ इसमें बहुत सारे पोषक तत्व होते हैं। और इसमें होता है दोस्तों protein, vitamin, manganese, iron, potassium होता है, इसीलिए तो बीपी के पेशेंट के लिए भी फायदेमंद है। हमारे डाइजेशन को इम्प्रूव करता है और वजन को घटाने के लिए बहुत फायदेमंद है। तो चलिए एक बहुत अच्छा तरीका बताती हूँ। अगर आप रोज़ सादा चना खाकर बोर हो गए हैं तो थोड़ा सा इसे टेस्टी बनाएं। इतना टेस्टी बनाएं कि हमारा वजन कम हो सके, क्योंकि वजन को कम करने के लिए ज़्यादा बहुत टेस्टी स्नैक्स बहुत कम बनते हैं, सभी में घी तेल का इस्तेमाल किया जाता है। तो बिल्कुल नहीं के बराबर ऑयल का इस्तेमाल करते हुए बहुत ही अच्छी चीज़ बताऊंगी आपको कि आपको रोज़ सादा चना खा के बोर हो गए हैं तो कभी-कभी ऐसा भी आप बना लें।
और साथ ही साथ दोस्तों, ये जो चना होता है हमारी इम्यूनिटी को भी बढ़ाता है, रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है दोस्तों, हमारे शरीर को मजबूत बनाता है, मांसपेशियों में मजबूती आती है। तो कढ़ाई में मैंने बिल्कुल थोड़ा सा तेल डाला है, ज़्यादा तेल नहीं डालें क्योंकि हम वज़न कम करने के लिए बना रहे हैं। जीरा डाला है, जीरा भी हमारे वज़न को तेज़ी से कम करता है, हमारे मेटाबॉलिज्म को बूस्ट करता है, हमारे डाइजेशन को इम्प्रूव करता है और शरीर में जमे हुए फैट को तेज़ी से कम करता है। थोड़ी सी मैंने इसमें करी लीव्स डाली है, जिसे कि मीठे नीम की पत्तियाँ भी कहा जाता है। दोस्तों, मीठे नीम की पत्तियों का इस्तेमाल ज़रूर करें, चाहें तो केवल दो पत्तियों को ऐसे ही चबा चबा कर खा लें। दस दिन खाएं, आपका वजन कम होने लगेगा। इतनी ज़्यादा फायदेमंद होती हैं करी लीव्स। तो करी लीव्स डालने के बाद मैंने थोड़ा सा इसमें मखाना डाल दिया है दोस्तों। इसे हम लोग फॉक्स नट कहते हैं, फूल मखाना कहते हैं, लोटस सीड भी कहा जाता है। कमल के फूलों, लोटस के सीड्स होते हैं मखाने। किसी भी ड्राई फ्रूट की शॉप में, पंसारी की दुकान में ऑनलाइन आपको मिल जाएगा। तो मखाना जो होता है दोस्तों, ये हमारे वज़न को बहुत तेज़ी से कम करता है। मखाने में कैल्शियम, मैग्नीशियम, जिंक और कॉपर होता है। हमारे अच्छे स्वास्थ्य के लिए, हमारे बालों के लिए, हमारे स्किन के लिए मखाना बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। मखाने में एंटी एजिंग तत्व होते हैं, इसका सेवन करेंगे ना तो जल्दी बुढ़ापा नहीं आएगा। पचास की उम्र में भी आप पच्चीस के दिखाई देंगे दोस्तों। मखाना इतना अच्छा होता है, हमारे चेहरे पर झुर्री आने नहीं देता है, रिंकल्स हमारे चेहरे पर आने नहीं पाते हैं, बीपी को कंट्रोल करता है मखाना। तो मखाने को मैंने सबसे पहले डाला है क्योंकि चना तो सिका हुआ है, एक साथ डालेंगे तो हमारी चीज़ें जल जाएंगी। मखाने को भुनने में कम से कम पाँच से सात मिनट टाइम लगता है। तो मखाने जब अच्छे रोस्ट हो जाएँ, हाथ से दबा कर देख लें, थोड़े क्रिस्पी हो जाएँ, उसके बाद ही आप इसमें चना डालें। थोड़ा सा मैंने सेंधा नमक डाला है। नमक की जगह, सादे नमक की जगह दोस्तों थोड़ा सेंधा नमक का ही इस्तेमाल करें, हेल्थ के लिए अच्छा होता है। वजन कम करना चाहते हैं तो नमक का इस्तेमाल कम से कम करें। साथ ही साथ कोई भी, मैंने इसमें आपने देखा तेल घी ऐसा कुछ भी चीज़ नहीं डाला है। तो भुना हुआ चना खा खा के रोज़ हम बोर हो जाते हैं, रोज़ चना चना, चना हमसे खाते नहीं बनता है, तो आपको रोज़ एक कटोरी इस नाश्ते को करना है। मैं तो हमेशा इसे अपने डिब्बे में स्टोर करके रखती हूँ, पाँच छः दिन का बनाकर। जब भी शाम को आपको भूख लगती, एक कटोरी खाएंगे ना दोस्तों, पेट भर जाएगा। पेट भरा रहेगा तो आप ओवर ईटिंग से बच जाएंगे, कम खाएंगे और वज़न को घटाने में हमें बहुत आसानी होगी। तो बस ये मखाना, भुना हुआ चना, करी लीव्स, ये सारी चीज़ें मैंने इसमें ऐसी यूज़ की हैं। जीरा जो कि आपके वज़न को तेज़ी से घटाएगा, फैट बर्निंग प्रोसेस को फास्ट करेगा। तो देखा ना दोस्तों कि कितना ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है ये चना। छिलके सहित ही चने का इस्तेमाल करना है। एनीमिया के रोगी के लिए भी चना बहुत फ़ायदेमंद है दोस्तों। जिन्हें खून की कमी है उन्हें भी ये ज़रूर खाना चाहिए। खासकर हम लेडीज़ लोगों को तो चना एक कटोरी ज़रूर खाना चाहिए। इसके अलावा हम चना खाने से हमारा शरीर एक्टिव रहता है, पूरे समय हमारे शरीर में एनर्जी बनी रहती है दोस्तों, हमारे शरीर को ऊर्जा देता है।
और साथ ही साथ हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम को भी इम्प्रूव करता है, पेट भरा रहता है, भूख कम लगती है। तो यदि अभी तक आपने भुना हुआ चना खाना शुरू नहीं किया है तो इस वीडियो को देखने के बाद डेली एक कटोरी भुना हुआ चना खाना स्टार्ट कर दें और अपने शरीर को स्वस्थ रखें। अपने बढ़ते हुए वज़न को आप तेज़ी से कंट्रोल कर सकते हैं इस भुने हुए चने को खाकर। तो दोस्तों, वीडियो कैसा लग रहा है? वीडियो अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक करें, साथ ही साथ मेरे चैनल Shikha's Kitchen को यदि अभी तक आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करें, कमेंट जरूर करें दोस्तों ये इन्फॉर्मेशन कैसी लगी और वीडियो आप लोगों को कैसा लगा, और भुना हुआ चना, मखाना, इसे ज़रूर।